नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में बदली स्कूलों की टाइमिंग, 30 जून तक 7 से 1 बजे तक स्कूल। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने मौसम में परिवर्तन को देखते हुए सरकारी, गैर सरकारी सहायता प्राप्त एवं अल्पसंख्यक स्कूलों के संचालन की अवधि बढ़ा दी है। ये स्कूल 30 जून तक सुबह 7 बजे से अपराह्न 1 बजे तक संचालित होंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने शुक्रवार को इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। इससे पहले गर्मी को देखते हुए स्कूलों के संचालन की अवधि सुबह 7 बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक निर्धारित की गई थी। मौसम में परिवर्तन होने के बाद स्कूलों के संचालन की अवधि बढ़ाई गई है। वहीं विभाग द्वारा जारी आदेश के अनुसार प्रातःकालीन कक्षाओं के रूप में 30 जून तक उक्त स्कूल सुबह 7 बजे से अपराह्न 1 बजे तक संचालित होंगे। उसके बाद 1 जुलाई से अगले वर्ष 31 मार्च तक स्कूलों का संचालन सुबह 9 बजे से शाम 3 बजे तक होगा। वहीं निजी स्कूलों के संबंध में कहा गया है कि इनका संचालन विद्यालय प्रबंधन के दिशा निर्देश के अनुरूप आरटीई अधिनियम के प्राविधानों के तहत होगा। कमलेश के ठिकानों पर ईडी की छापेमारी, 1 करोड़ नकद बरामद। जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने अब रांची के एक बड़े जमीन माफिया कमलेश सिंह के आवास पर छापा मारा है। उसके कांके रोड में चांदनी चौक स्थित स्टार ग्रीन अपार्टमेंट के फ्लैट से छापेमारी में ईडी को 1 करोड़ रुपए नकदी के अलावा 100 कारतूस मिले हैं, जिसे जब्त कर लिया गया। कांके रोड के स्टार ग्रीन अपार्टमेंट में फ्लैट नंबर 603 सी है, जहां ये बरामदगी हुई है। ईडी को यहां भारी मात्रा में जमीन की खरीद बिक्री व निवेश से संबंधित दस्तावेज भी मिले हैं, जिसकी छानबीन चल रही है। संभव है देर रात तक कमलेश सिंह की गिरफ्तारी हो जाए। कमलेश का बड़े अधिकारियों से भी बेहतर संबंध रहा है। बता दें, झारखंड के पूर्व डीजीपी डीके पांडे की पत्नी के नाम पर ली गई कांके स्थित जमीन के मामले में भी कमलेश का नाम सामने आया था। झारखंड पहुंचा मानसून, जून में 65% कम हुई बारिश। झारखंड में मानसून का इंतजार खत्म हो गया है। 6 दिन की देरी के बाद शुक्रवार को दक्षिण पश्चिमी मानसून झारखंड में प्रवेश कर चुका है। मानसून झारखंड में उत्तरी सीमा पाकुड़ और साहेबगंज पहुंच चुका है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 3 दिनों में पूरे झारखंड में मानसून पहुंचने की संभावना है। झारखंड में आने वाले दिनों में कई स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होने की प्रबल संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार 24 जून को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग जामताड़ा, देवघर, दुमका, पाकुड़, गोड्डा, साहिबगंज में कहीं-कहीं पर भारी बारिश की भी संभावना है। वहीं 25 जून को उत्तर पूर्वी और निकटवर्ती मध्य भागों रांची समेत रामगढ़, बोकारो, धनबाद, जामताड़ा, देवघर, दुमका, पाकुड़, गोड्डा, साहिबगंज में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है।
गरीब व मेधावी छात्रों को सरकार की योजनाओं का लाभ दे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि राज्य का कोई भी विद्यार्थी आर्थिक तंगी की वजह से उच्च और तकनीकी शिक्षा से वंचित न रहे, यह सरकार का संकल्प है। इस दिशा में राज्य सरकार की ओर से कई योजनाएं शुरू की गई है। इन योजनाओं का लाभ यहाँ के गरीब और मेधावी विद्यार्थियों को सुलभता के साथ सुनिश्चित करे। सोरेन ने शुक्रवार को प्रोजेक्ट भवन में उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की उच्च स्तरीय बैठक के दौरान ये बातें कही है। इस मौके पर उन्होंने गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के go live of student application module का शुभारंभ किया है। इसके तहत जिन विद्यार्थियों का चयन उच्च शिक्षण संस्थान के लिए हो चुका है, वे ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। इसके बाद उन्हें सरकार द्वारा इस योजना के लिए जिन बैंकों के साथ इकरारनामा किया गया, उसके द्वारा पंद्रह लाख रुपए तक का शिक्षा लोन उपलब्ध कराया जाएगा। Jharkhand के 27 जेलों में कैदियों को कराया गया योगाभ्यास। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर Jharkhand के 27 जेलों में हजारों कैदियों को योग अभ्यास कराया गया। सभी जगह बंदियों ने बड़े उत्साह से योग कार्यक्रम में भाग लिया और योग से निरोग रहने का संदेश पर अमल करने का संकल्प लिया है। इस दौरान बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल होटवार में पुरुष वार्ड के 1250 बंदियों और 130 महिला बंदियों को योग प्रोटोकॉल का विधिवत अभ्यास कराया गया। इस कार्यक्रम में जेलर ने अपने स्टाफ सहित भाग लिया। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में कुल तेरह सौ अस्सी लोगों ने योग प्रोटोकॉल का अभ्यास किया है। वहीं सरायकेला में 155, घाटशिला में 55, रामगढ़ में पचासी, पाकुड़ में 160, राजमहल में 200, लातेहार में 250, दुमका में 332, घाघीडीह में 560, गिरिडीह में 125, मधुपुर में 250, देवघर में 200, गोड्डा में 55 और गुमला में दो कैदियों ने योगाभ्यास में हिस्सा लिया है। बच्ची की दुष्कर्म के बाद हत्या मामले में चार गिरफ्तार। बरहरवा प्रखंड के रानी ग्राम में आठ वर्षीय बच्ची की दुष्कर्म के बाद हत्या मामले का पुलिस ने 24 घंटे के भीतर खुलासा कर दिया है। घटना में शामिल चार आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। यह जानकारी बरहरवा एसडीपीओ मंगल सिंह जमुदा ने शुक्रवार को बरहरवा थाना में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। उन्होंने बताया है कि एसआईटी गठन कर सघनता से जांच में पुलिस आरोपियों तक पहुंचने में कामयाब हुई। जांच में दुमका से आई डॉग स्क्वाड टीम से काफ़ी मदद मिली है। गिरफ्तार आरोपियों में एक युवक का नाम लक्ष्मण बगती है, बाकी तीन नाबालिग हैं। सभी ने अपराध कबूल कर लिया है। पलामू डीसी कार्यालय के समक्ष शनिवार को भाजपा करेगी प्रदर्शन। पलामू में बिजली, पानी, बालू, खाद, बीज और चरमराई हुई स्वास्थ्य व्यवस्था जैसे जन मुद्दे को लेकर भाजपा 22 जून शनिवार को आक्रोश रैली निकालेगी। यह रैली रेडमा काली मंदिर के सामने माइनर इरिगेशन ऑफिस के मैदान से प्रातः 10 बजे शुरू होगी और समाहरणालय तक जाएगी। कार्यक्रम में चतरा सांसद कालीचरण सिंह, प्रदेश महामंत्री मनोज सिंह, पलामू सांसद विष्णु दयाल राम, पांकी विधायक डॉक्टर शशिभूषण मेहता, डाल्टनगंज विधायक आलोक चौरसिया, विश्रामपुर विधायक रामचंद्र चंद्रवंशी, छतरपुर विधायक श्रीमती पुष्पा देवी जी मुख्य रूप से उपस्थित रहेंगे। यह जानकारी भाजपा के पलामू जिला अध्यक्ष अमित तिवारी ने दी है।
नीट परीक्षा गड़बड़ी के विरोध में प्रदेश कांग्रेस ने किया राजभवन मार्च। केंद्रीय शिक्षा मंत्री को बर्खास्त करने की मांग और नीट परीक्षा में गड़बड़ी की सीबीआई जांच की मांग को लेकर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के द्वारा राजभवन मार्च का आयोजन किया गया, जिसका नेतृत्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने किया है। इस कार्यक्रम में मंत्री बन्ना गुप्ता समेत कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेता और कार्यकर्ता हिस्सा ले रहे हैं। शहीद चौक से मार्च का आयोजन किया गया, जो कचहरी रोड होते हुए राजभवन पहुंचा। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि केंद्र की भाजपा नीति सरकार देश के छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। पूरे मामले की सीबीआई जांच होनी चाहिए। केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को तुरंत मंत्रिमंडल से बर्खास्त करते हुए उनसे इस्तीफा ले लेने चाहिए, क्योंकि इस घोटाले में कहीं न कहीं शिक्षा विभाग की अहम भूमिका है। नीट परीक्षा घोटाला के तार गुजरात लॉबी से जुड़े हुए हैं और इसमें भाजपा के वरिष्ठ नेताओं की कोचिंग संस्थानों का अहम रोल है। एनपीयू में 24 से परीक्षा, लेकिन अब तक नहीं बटे एडमिट कार्ड। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने शुक्रवार को नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय में विश्वविद्यालय प्रशासन का पुतला दहन किया है। इसका नेतृत्व प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य अभय वर्मा ने किया है। ज्ञात हो कि नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय के परीक्षा विभाग में एनसीसीएफ कंपनी का कार्यकाल एक साल पूर्व ही पूर्ण हो जाने के बाद कंपनी से विश्वविद्यालय प्रशासन कार्य करा रही है। तीन दिन पूर्व से विश्वविद्यालय के परीक्षा विभाग में कंपनी कार्य करना बंद कर दी है। ऐसी स्थिति में विद्यार्थी संशय की स्थिति में है कि विश्वविद्यालय प्रशासन 24 तारीख से परीक्षा की तिथि घोषणा कर दी गई है, परंतु अब तक एडमिट कार्ड जारी नहीं हो सका है, जिससे विद्यार्थी काफ़ी परेशान हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर खूंटी में हजारों लोगों ने किया योगाभ्यास। दसवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर शुक्रवार सुबह खूंटी के बिरसा कॉलेज हॉकी स्टेडियम सहित विभिन्न सरकारी और निजी संस्थानों के साथ न्यायालय में योग कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें हजारों लोगों ने योगाभ्यास किया है। कचहरी मैदान में आयोजित योग दिवस का उद्घाटन उपायुक्त लोकेश मिश्र ने दीप प्रज्वलित कर किया है। मौके पर अमन कुमार पुलिस अधीक्षक, अनुमंडल पदाधिकारी अनिकेत सचान, सीआरपीएफ के कमांडेंट, सिविल सर्जन सहित खूंटी जिले के विभिन्न कार्यक्रमों के पदाधिकारी, विभिन्न विद्यालयों के शिक्षक शिक्षिकाएं, छात्र छात्राएं, पुलिस पदाधिकारी और आम लोगों ने योगाभ्यास किया है। खूंटी में मोबाइल टावर से बैटरी चोरी करने वाले गिरोह का खुलासा। पुलिस ने मोबाइल टावर से बैटरी चोरी करने वाले गिरोह का उद्भेदन करते हुए गुरुवार को एक आरोपी जाकिर अंसारी को गिरफ्तार किया है। उसकी निशानदेही पर चोरी की 40 piece H B L B R L A battery के साथ एक Maruti Omni car, wire cutter, पेचकस, रीच आदि बरामद किए गए हैं। करा थाना परिसर में शुक्रवार को आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में तोरपा के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी किस्फोटर क्रिकेटर ने बताया है कि गुरुवार को एसपी को मिली गुप्त सूचना पर छापेमारी दल ने 8 बजे कुल्होटू बस्ती के पास बैरिकेडिंग लगाकर वाहन चेकिंग अभियान शुरू किया। इस दौरान रांची की तरफ से एक नीली रंग की मारुति ओमनी मारुति कार आती दिखाई पड़ी। पुलिस पार्टी को देखकर कार सवार पीछे मुड़कर रांची की ओर भागने लगे।
राज्य में बंद पड़े उद्योग दोबारा शुरू होंगे, सीएम चंपाई। राज्य सरकार बंद पड़े औद्योगिक इकाइयों को फिर से आरंभ करेगी। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने शुक्रवार को उद्योग विभाग की समीक्षा के दौरान यह निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि बड़ी इंडस्ट्रीज के साथ साथ लघु कुटीर एवं छोटे छोटे उद्योगों को हर हाल में बढ़ावा दें। इससे जोड़कर गरीब, किसान तथा जरूरतमंद लोगों के आय में वृद्धि लाया जा सकता है। Jharkhand में सिल्क और तसर उत्पादन के क्षेत्र में रोजगार के अच्छे अवसर हैं। मुख्यमंत्री ने झारक्राफ्ट तथा खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड के अधिकारियों को निर्देश दिया है कि वे सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में अधिक से अधिक संख्या में महिलाओं को प्रशिक्षण देकर हुनरमंद बनाएं। महिलाओं को स्वरोजगार से जोड़कर उन्हें आत्मनिर्भर बनाना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट योजना का पोर्टल लॉन्च। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कहा है कि Jharkhand के विद्यार्थियों को उच्च एवं तकनीकी शिक्षा के लिए बाहर नहीं जाना पड़े, इसे लेकर राज्य सरकार प्रयासरत है। इसके लिए कई योजनाएं शुरू की गई है। उन्होंने शुक्रवार को प्रोजेक्ट भवन में उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की समीक्षा के क्रम में ये बातें कही है। इसी अवसर पर उन्होंने गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के go live of student application module का शुभारंभ किया है। इस मॉड्यूल के तहत जिन विद्यार्थियों का चयन उच्च शिक्षण संस्थानों में नामांकन हो चुका है, वे लोन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। पेपर लीक में पकड़े गए तो 10 साल कैद, एक करोड़ तक जुर्माना। केंद्र ने प्रतियोगी परीक्षाओं में अनियमितता और कदाचार पर अंकुश लगाने के लिए शुक्रवार को सख्त कानून लागू कर दिया है, जिसमें पकड़े जाने पर अधिकतम 10 साल की जेल की सजा और एक करोड़ रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम 2024 को मंजूरी देने के लगभग चार महीने बाद कार्मिक मंत्रालय ने शुक्रवार रात इस संबंध में सूचना जारी की है। इसमें कहा गया है कि कानून के प्रावधान 31 जून से लागू होंगे। वहीं यूजीसी नेट 2024 परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक पर बढ़ते विवाद के बीच यह कदम महत्वपूर्ण माना जा रहा है। केंद्रीय जांच ब्यूरो राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी द्वारा आयोजित परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक की जांच के लिए मामला दर्ज किया है। विपक्षी दलों ने मेडिकल प्रवेश परीक्षा नीट यूजी में भी अनियमितताओं का आरोप लगाया है, जिसके परिणाम 4 जून को एनटीए द्वारा घोषित किए गए थे। Jharkhand मंत्रालय में घूस लेते महिला सेक्शन अफसर समेत दो गिरफ्तार। Jharkhand सरकार की एंटी करप्शन ब्यूरो ने शुक्रवार को नेपाल हाउस स्थित Jharkhand मंत्रालय के जल संसाधन विभाग में छापेमारी की है। इस दौरान सेक्शन अफसर ममता झरना एक्का और अपर डिवीजन क्लर्क विजय कुमार को गिरफ्तार किया गया। दोनों को एसीबी ने पंद्रह हजार घूस लेते रंगे हाथ दबोचा है। एसीबी की टीम ने ममता झरना के मरिया हाइट अपार्टमेंट डिमडी स्थित फ्लैट में भी सर्च किया है। दोनों अपने ही विभाग के निम्न वर्गीय लिपिक मेरी नाग से चिकित्सा प्रतिपूर्ति की राशि जारी करने के एवज में पचास हजार की घूस मांग रहे थे। धन्यवाद।